इंदौर से मेरी कज़िन का कॉल आया, कहती है क्या यार तू सारा दिन राजस्थानी दाल बाटी बनाती रहती है, किसी दिन हमारे इंदौर का dal bafla भी ट्राई कर, तुझे मज़ा आ जाएगा, तू राजस्थानी दाल बाटी को भूल जाएगी। मैंने कहा नहीं, मैं दाल बाटी तो नहीं भूल सकती, लेकिन हाँ इंदौर का dal bafla ज़रूर ट्राई कर सकती हूँ और आज मैं वही बनाने जा रही हूँ। तो चलिए फिर फटाफट से देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाना है। सबसे पहले इसका आटा लगाएंगे, यानी बाफले के लिए आटा लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने दो कप गेहूं का आटा ले लिया है। इसके लिए जो आटा होता है थोड़ा मोटा चाहिए होता है, मोटा पिसा हुआ। बाय चांस अगर वो आपके पास में नहीं है, आपके पास पैकेट वाला आटा है, तो इसमें आप एक चौथाई कप सूजी का मिला लीजिए, तो बराबर बात हो जाएगी। इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी का पाउडर, क्योंकि इसमें जो कलर है आटे का वो थोड़ा येलोइश होता है। एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा का डालेंगे, एक चम्मच अजवाइन का डालेंगे और अजवाइन को इस तरीके से क्रश करके डालेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे नमक, तो नमक आप डालिए अपने स्वाद के अनुसार। इसमें जाएगा दही, दो चम्मच, दो से तीन चम्मच आप इसमें दही के डाल सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे घी, तो चार से पाँच चम्मच हम यहाँ पर घी के भी ले रहे हैं। घी में कंजूसी बिल्कुल भी मत कीजिएगा, बाटी हो या बाफला घी ज़रूर होना चाहिए। सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। बढ़िया से जो घी वगैरह है वो इस पे लग जाना चाहिए और अगर आप इसे इस तरीके से बांधेंगे तो ये एक शेप लेना चाहिए। तो बस इस पॉइंट तक ही हम इसे मिक्स करेंगे। उसके बाद हम थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका आटा लगाएंगे। रूल चाहे बाटी हो या बाफला एकदम सेम होता है कि आटा जो है वो दोनों का टाइट लगाया जाता है। इस बात का हमें खास ख्याल रखना है। जितना टाइट आटा लगाएंगे उतना ही बढ़िया बाफला बनेगा। तो ये देखिए टाइट एकदम बढ़िया आटा लगाकर हमने तैयार कर लिया है। अब इसे ढक देंगे और बीस से पच्चीस मिनट के लिए इसे रेस्ट करने देते हैं। तब तक हम दाल बना लेते हैं। देखिए दाल जो भी आपको पसंद है वो आप बना सकते हैं। मैं जो बनाती हूँ वो आपको बता देती हूँ। ये है आधा कप मूंग की दाल, आधा कप मसूर की दाल, दोनों को एक साथ दो तीन बार धो के पंद्रह मिनट के लिए भिगो दिया था। पंद्रह मिनट में ये बढ़िया सॉफ्ट हो जाती है, फूल जाती है। अब कुकर में यहाँ पर दो से तीन चम्मच तेल लेंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा इसमें डालेंगे एक चम्मच ज़ीरा, एक तेज़पत्ता, काली मिर्ची और लौंग को मैंने कूट कर लिया है और एक काली इलायची ले ली है। दो काली मिर्चें, दो लौंग को कूट लिया था। खड़े मसालों को दस बारह सेकंड के लिए पकाएंगे। उसके बाद इसमें एक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। फ्लेम को रखेंगे मीडियम पर और प्याज को बढ़िया से भून लेंगे, यानी कि प्याज को हम ब्राउन कर देंगे, कलर चेंज होने तक पका लेंगे। इसके बाद इसमें मसाले डालेंगे तो आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच भर कर धनिया पाउडर का डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डाल देंगे। ये गर्म पानी है और इसे मिक्स कर देंगे। पानी इसलिए डाला है ताकि जो मसाले हैं वो जल ना जाएं। पानी मुझे थोड़ा सा कम लग रहा है तो लगभग मैंने तीन चार चम्मच पानी का और डाला है। मिक्स करके दो तीन मिनट के लिए मसाले को पकने देंगे। दो से तीन मिनट में मसाला जो है वो बढ़िया से पक जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे टमाटर। तो एक टमाटर मैं यहाँ पर ले रही हूँ, छोटा-छोटा काट लिया है। इसके साथ ही नमक भी हम डाल देंगे। अब हमें इसे तब तक पकाना है जब तक टमाटर जो है वो सॉफ्ट नहीं हो जाते। तो आप चाहें तो ढककर पकाएं, चाहें तो लगातार इसी तरीके से चलाते हुए पका लें। जब टमाटर सॉफ्ट हो जाएगा तब हम इसमें दाल डाल देंगे जो हमने भिगो कर रखी थी, और दाल का पानी हमने अलग कर दिया है। इसमें दो कप हम गर्म पानी के डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब जैसे ही ये मिक्स हो जाएगा, बस हमें कुछ भी नहीं करना है। कुकर के ढक्कन को बंद कर देंगे। हाई फ्लेम पर चार सीटी आने तक हम दाल को उबाल लेंगे, पका लेंगे। तो चार सीटी में दाल जो है वो अच्छे से पक जाएगी। उसके बाद गैस को बंद करके प्रेशर अपने आप रिलीज़ होने देंगे। और ये देखिए दाल जो है वो बहुत अच्छी बनकर तैयार हो गई है, एकदम परफेक्टली कुक हुई है। आपको अगर और ज़्यादा पतली चाहिए तो आप इसमें गर्म पानी डाल सकते हैं। अब लगाएंगे तड़का। तो तड़के के लिए यहाँ पर तीन से चार चम्मच मैंने घी का लिया है। जब घी गर्म हो जाएगा इसमें डालेंगे एक चम्मच ज़ीरा, तीन से चार लहसुन की कलियाँ और दो हरी मिर्ची को मैंने कूट लिया था वो भी इसमें डालेंगे और इसका रंग चेंज होने तक हम पकाएंगे, यानी कि हम इसे ब्राउन कर देंगे। जैसे ही इनका कलर चेंज हो जाएगा इसमें एक सूखी लाल मिर्ची, एक चम्मच कसूरी मेथी और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डालकर मिक्स करेंगे। और जैसे ही ये मिक्स हो जाएगा, जो तड़का है दाल का वो तैयार हो जाएगा। इस तड़के को दाल के ऊपर डाल देंगे और ये देखिए ये अभी से ही कितनी बढ़िया लग रही है। ये दाल बहुत ही सिंपल बनती है लेकिन बहुत अच्छी बनती है। यह है हींग का पानी जो हम डालेंगे लास्ट में। थोड़ी सी हींग को मैंने पानी में भिगोकर रख दिया था दस मिनट के लिए। धनिया पत्ती डाल देंगे। दाल को जब भी सर्व करें पाँच मिनट इस तरीके से ढककर रखें, उसके बाद ही सर्व करें। तो दाल तैयार है, यहाँ आटा भी सेट हो गया है। आटे को एक से दो मिनट के लिए अच्छे से मसल लेंगे। अब देखिए आटे की हमें थोड़ी बड़ी-बड़ी लोइयां बना लेनी है। इससे हमें क्या करना है, इस तरीके से सबसे पहले गोल गोल करना है एक बॉल की तरह और उसके बाद ऐसे चपटा कर देना है, जैसे कि हम आटे की लोइयाँ या पेड़े बनाते हैं। बस ध्यान रखना है कि इसमें क्रैक्स नहीं होने चाहिए। और ये जो हम लोइयाँ बनाएं थोड़ी मीडियम साइज़ की बनाएं, यानी कि नॉर्मल रोटी पराठे के लिए जो बनाते हैं ना, उससे हमें थोड़ा बड़ा बनाना है क्योंकि ये बाफला है। तो इसी तरीके से हमने सारी लोइयाँ जो हैं वो तैयार कर ली हैं। अब यहाँ पर हमने पानी को बहुत अच्छे से उबाल लिया है। जब पानी में अच्छा उबाल आ जाएगा तो एक-एक करके जितने भी ये बाफला हैं वो हम इसके अंदर डाल देंगे। हाई फ्लेम पर 12 से 15 मिनट तक हम इन्हें पकाएंगे। जब आप इन्हें डालेंगे पानी के अंदर तब ये तले में रहेंगे, लेकिन 12-15 मिनट के अंदर ये एकदम ऊपर आ जाएंगे। ये है निशानी कि ये पक चुके हैं। ऊपर आने के साथ-साथ इनमें इस तरीके से क्रैक्स भी आ जाएंगे। इसका मतलब ये अच्छे से पककर तैयार हैं, बढ़िया उबल चुके हैं। इनका साइज़ भी आप देख सकते हैं पहले से काफ़ी ज़्यादा हो गया है। तो एक एक करके हम इन्हें बाहर निकाल देंगे और पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि इनका पानी जो है वो थोड़ा सूख जाए। तब तक हमने यहाँ पर बाटी वाला जो तंदूर है वो प्री हीट करके रखा हुआ है। पाँच मिनट के लिए ही प्री हीट किया है। अब अगर आपके पास ये वाला तंदूर नहीं है तो जिस तरीके से हम केक बनाते हैं कढ़ाई में, बिल्कुल वही प्रोसीजर आपको करना है। कढ़ाई के ऊपर कोई भी जाली वाला प्लेट या रिंग रख दीजिए और उसके ऊपर आप बाटियों को रख दीजिए। तो यहाँ पर बाटियाँ हमने रख दी हैं तंदूर के ऊपर। इसे ढक कर मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए हम पकने देंगे। पाँच मिनट के बाद ये देखिए बाटियों के ऊपर कितनी बढ़िया शाइन आ गई है। इसे हम पलट देंगे। हर तरफ से हमें इसे पलटते हुए सेकना है और दोनों तरफ से हमें इसे पाँच पाँच मिनट के लिए ही सेकना है। तो हमने इसे पलट दिया है। दोबारा से हम इसे ढक देंगे और पाँच मिनट के लिए और दूसरी तरफ से भी इसे सेक लेंगे। तो देखिए दूसरी तरफ से भी ये बहुत अच्छी सिक गई है, बाटियों में बहुत अच्छी शाइन भी आ गई है। अब आप चाहें तो इसे इस तरीके से भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन हमें बनानी है एकदम ऑथेंटिक dal bafla, इसलिए हम तो पूरा प्रोसीजर करेंगे। तो अब यहाँ पर जो ये सिकी हुई बाटियाँ हैं, यानी कि जो बाफला है, उसे इस तरीके से हम काट लेंगे। काट के बिल्कुल इस तरीके से कर लेंगे। सारी को हम दो या चार पार्ट में जैसा भी आपको ठीक लगे हम काट लेंगे। उसके बाद यहाँ पर मैंने घी जो है वो गरम करने के लिए रख दिया है। अब देखिए मैं इन्हें घी में फ्राई कर रही हूँ, आप चाहें तो तेल में भी कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि ये dal bafla है इसलिए घी में ज़्यादा मज़ा आएगा। तो देखिए रोज़ रोज़ तो खाते नहीं है ना ऐसी चीज़ें, इसीलिए कह रही हूँ घी में ही फ्राई कीजिएगा, ज़्यादा मज़ा आएगा।
तो घी में हमें इसे तब तक फ्राई करना है जब तक कि ये एकदम गोल्डन और क्रिस्पी नहीं हो जाते। तो देखिए, या तो लगातार इसे चलाते रहिए या बीच-बीच में चलाइए और इसे एकदम क्रिस्पी, करारा और गोल्डन कर दीजिए, बिल्कुल इस तरीके से। इसी तरीके से सारी जो बाफला है वो हम फ्राई कर लेंगे। जैसा कि मैंने पहले कहा, घी से नहीं कर पा रहे हैं तो तेल से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर तैयार हो गए हैं बाफला और चलिए अब प्लेट लगा ही लेते हैं, बहुत ज़ोरों की भूख लग रही है। यहाँ पर दाल तैयार है, साथ में मैंने ले लिया है थोड़ा सा सलाद भी। हम्म, मैंने चटनियाँ भी बनाई है, उसके बिना तो ये एकदम अधूरा है। ये है हरे धनिए की चटनी, ये है लहसुन की चटनी। सारी रेसिपी आपको मिल जाएगी, आप ज़रूर से सर्च कीजिए वीडियोस में। और यहाँ पर तैयार हो गई हमारी बाफला भी। तो आप इसे इस तरीके से देखिए चूर कर खाइए, तभी आपको आएगा असली मज़ा। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे एकदम चूर दिया है, ऊपर से डालेंगे घी, जो दाल बनाई थी वो डाल देंगे, चटनियाँ डाल देंगे, थोड़ा सा प्याज, थोड़ा सा नींबू और हरी मिर्ची। अब करूँगी मैं इसे इंजॉय और कज़िन को फ़ोन करके बताऊंगी कि ये बहुत अच्छी बनी है। कैसी लगी है आपको ये रेसिपी, मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्दी मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।